हेलो बच्चों, आज हम लोग जानेंगे वाटर कलर्स के नेम और ABCD. तो आइए मैं आपको बताती हूँ कलर्स के नेम। ये कौन सा कलर है? येलो कलर। ये है brown colour, green colour, red colour. तो आइए अब हम लोग कलर को फिल करते हैं। पहले क्या आता है? पहले आता है ए। तो आइए हम ए में कौन से कलर को फिल करते हैं? येलो कलर को। ए फॉर होता है एप्पल, एप्पल मीन्स होता है सेब। ए के बाद क्या आता है? ए के बाद आता है बी, ये है येलो कलर। बी फॉर होता है बॉल, बॉल मीन्स होती है गेंद। बी के बाद क्या आता है बच्चों? बी के बाद आता है सी। तो आइए हम सी में करते हैं ब्राउन कलर। सी फॉर होता है केक। सी के बाद क्या आता है? डी आता है, ये है ऑरेंज कलर। डी फॉर होता है डॉग, डॉग मीन्स होता है कुत्ता। डी के बाद आता है ई, ये है ग्रीन कलर। ई फॉर होता है एलिफेंट, एलिफेंट मीन्स होता है हाथी। ई के बाद क्या आता है? ई के बाद आता है एफ, ये है रेड कलर। एफ फॉर होता है फैन, फैन मीन्स होता है पंखा। एफ के बाद क्या आता है? जी आता है और ये है रेड कलर। जी फॉर होता है गोट, गोट मीन्स होती है बकरी। जी के बाद क्या आता है? एच आता है, ये है sky blue colour. H for होता है हेन, हेन मीन्स होती है मुर्गी। एच के बाद आता है बच्चों आई, ये है येलो कलर। आई फॉर होता है आइसक्रीम। आई के बाद आता है जे, ये है light green colour. J for होता है जोकर। जे के बाद आता है के, ये है देखिए ब्राउन कलर। के फॉर होता है किंग, किंग मीन्स होता है राजा। के के बाद क्या आता है? के के बाद आता है एल, ये है येलो कलर। एल फॉर होता है लॉयन, लॉयन मीन्स होता है शेर। एल के बाद आता है एम और ये कौन सा कलर है? ये है ग्रीन कलर। एम फॉर होता है मंकी, मंकी मीन्स होता है बंदर। एम के बाद क्या आता है? एम के बाद आता है बच्चों एन, ये है ऑरेंज कलर। एन फॉर होता है नोज, नोज मीन्स होती है नाक। एन के बाद आता है ओ। तो आइए हम लोग ओ में करते हैं रेड कलर। ओ फॉर होता है ऑनियन, ऑनियन मीन्स होता है प्याज। तो बच्चों आप लोग भी ऐसे पढ़िए और आगे बढ़िए। ओके बच्चों, बाय बाय, थैंक यू।